इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे ICICIBANK के बारे में, जिसने कि जस्ट अभी अपने क्वार्टर वन के नंबर्स को लेकर अनाउंसमेंट कर दिया है। तो चलिए इन डिटेल में देखते हैं इस बार बैंक के नंबर्स कैसे रहे। तो 27 जुलाई यानी आज के दिन इनकी बीओडी की मीटिंग थी जो कि ओवर हो चुकी है। आउटकम की बात करें तो कंपनी ने अपने रिजल्ट्स को लेकर अनाउंसमेंट करी है विद लिमिटेड रिव्यू रिपोर्ट्स और एक प्रेस रिलीज भी देखने को मिल रही है। इसके अलावा फर्दर कोई भी एजेंडा आज की मीटिंग में डिस्कस नहीं हुआ है। तो चलिए देखते हैं ICICIBANK लिमिटेड के स्टैंड लोन नंबर्स कैसे रहे। तो डिटेल्स आपके सामने और सारे फिगर करोड़ में है। क्वार्टर वन की अर्निंग्स है, क्वार्टर फोर की अर्निंग्स है, देन लास्ट ईयर का क्वार्टर वन का डेटा आपको थर्ड कॉलम में देखने को मिलेगा। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर ले, क्योंकि रिजल्ट पब्लिश होते ही पाँच से दस मिनट के अंदर आपको अपडेट इस चैनल पे मिल जाएगा। तो मेन इनकम की बात करते हैं इंटरेस्ट अर्न, जो कि थर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ से थर्टी एट पे आ गई, क्वार्टरली थर्टी सेवन से थर्टी एट पे। तो इंटरेस्ट इनकम तो बढ़ी है क्वार्टर और ईयरली दोनों ही जगह। आप सारी इनकम्स को ऐड करेंगे तो आएगी टोटल इनकम जो कि थर्टी एट से बढ़ के फोर्टी फाइव पे आ गई, क्वार्टरली फोर्टी थ्री से फोर्टी फाइव पे। तो क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह इनकम बढ़ी है बैंक की। और मार्केट का जो अनुमान था वो भी सेम यही था कि कंपनी की इनकम हमें बढ़ती हुई देखने को मिलेगी अप्रॉक्स forty five thousand five hundred crore के अप्रॉक्स, जो कि बिल्कुल हमें बीट होता हुआ देखने को मिल रहा है। उसमें आप एक्सपेंडिचर्स की बात करेंगे तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड से ट्वेंटी नाइन पे आ गए ईयरली और ट्वेंटी एट से ट्वेंटी नाइन पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो इनकम बढ़ी तो कंपनी के एक्सपेंसेस भी बढ़ गए। देन डिस्कस करते हैं प्रोविजंस, जो कि ट्वेल्व नाइन्टी टू से थर्टीन थर्टी टू पे आ गए ईयरली और सेवन एटीन से थर्टीन थर्टी टू पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो प्रोविजनिंग इस बार बढ़ चुकी है बैंक की क्वार्टर और ईयरली दोनों ही जगह। देन डिस्कस करते हैं after all the adjustment net profit या लॉस फॉर द पीरियड कितना हुआ। तो लास्ट ईयर क्वार्टर वन में nine thousand six forty eight crore के प्रॉफिट थे, वो इस बार इलेवन थाउजेंड फिफ्टी नाइन पे आ गए। और क्वार्टर फोर में ten thousand seven hundred seven crore के प्रॉफिट थे, वो इस बार इलेवन थाउजेंड फिफ्टी नाइन पे। और मार्केट का जो अनुमान था प्रॉफिट को लेके वो ten thousand seven thirty nine crore का था, जो कि बिल्कुल हमें बीट होता हुआ देखने को मिल रहा है काफ़ी अच्छे तरीके से। तो मार्केट एस्टिमेट को नंबर्स ने बीट किया और इस बार प्रॉफिट दोनों ही जगह बढ़े हैं। सेम रिफ्लेक्शन ईपीएस में थर्टीन पॉइंट एट जीरो से फिफ्टीन पे आ गया और क्वार्टरली फिफ्टीन पॉइंट टू सिक्स से फिफ्टीन पॉइंट सेवन थ्री पे। तो जिस तरीके से प्रॉफिट बढ़े सेम ईपीएस भी ग्रो करता हुआ देखने को मिल रहा है। नेट एनपीए की बात करें इन रुपीज़ में तो इस बार जो एनपीए रहा वो फिफ्टी सिक्स हंड्रेड करोड़ का रहा, क्वार्टर फोर में फिफ्टी थ्री था और क्वार्टर वन लास्ट ईयर भी फिफ्टी थ्री के अप्रॉक्स था। तो ओवरऑल जो एनपीए हैं थोड़े बहुत बढ़े हैं साल दर साल और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही जगह। डेट इक्विटी रेशियो की बात करें तो पॉइंट थ्री थ्री था लास्ट ईयर क्वार्टर वन में, क्वार्टर फोर में पॉइंट थ्री जीरो, इस बार पॉइंट टू सेवन। तो डेट इक्विटी रेशियो भी कम हुआ है। ओवरऑल काफ़ी अच्छे नंबर्स पब्लिश हुए हैं और मार्केट की जितनी उम्मीदें थी उसको कंपनी ने बीट किया। तो मोस्ट प्रोबेबली एक पॉजिटिव रिएक्शन होगा और शेयर प्राइस में तेज़ी आ सकती है। तो आपके पास ICICIBANK लिमिटेड के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।